नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं एवं मनोकामनाएं पूरी हो। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर सबसे पहले आपकी जो क्वेरीज है उसका आंसर देने के बाद ओवरऑल palm reading पर यहाँ पर आएंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले आपकी जो क्वेरी है वो है जॉब के रिगार्डिंग कि जॉब करना या कंटिन्यू करना ठीक रहेगा या फॉरेन लैंड से क्या अपॉर्चुनिटी है या बिजनेस में ट्रांसफ़र करना चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहले देख सकते हैं कि आपका जो सूर्य माउंट है उस पर हल्का सा यहाँ पर अगर तिल या मस्सा है तो ये जॉब के रिगार्डिंग बिल्कुल अच्छा नहीं होता है। इस कंडीशन में जॉब के रिगार्डिंग अनसेटिस्फेक्शन, अनस्टेबिलिटी ज़्यादा देखने को मिलती है, इसलिए जॉब में बार बार चेंजेस देखने को मिलते हैं। लेकिन आपके हथेली में मून luckline अवेलेबल है तो ये इस बात का प्रमाण है कि अगर आप फॉरेन का ट्राई करेंगे तो आपको अपॉर्चुनिटी डेफिनेटली देखने को मिलेगा, लेकिन जुपिटर का जो सपोर्ट है वो थोड़ा सा यहाँ पर कम देखने को मिल रहा है, इसलिए आपको जुपिटर के मेनली रेमेडी यहाँ पर परफॉर्म करने होंगे जिससे आपका मैरिड लाइफ भी एक तो फ्रूटफुल रिस्पॉन्स करे और दूसरा आपको फॉरेन लैंड से अपॉर्चुनिटी भी आए। तो यहाँ पर अगर फॉरेन लैंड से किसी भी जॉब के रिगार्डिंग अपॉर्चुनिटी आती है तो उसको डेफिनेटली ग्रैब करें क्योंकि वहाँ से आपको लाभ मिलेगा। इवन सेटल्ड होने के चांसेस भी यहाँ पर थोड़े बहुत ब्राइट देखने को मिलने लग रहे हैं, क्योंकि लाइफ लाइन से भी जब बाहर की तरफ इसे झुकाव जाता है तो इस कंडीशन में बर्थ प्लेस से दूर सेटलमेंट अथवा घर होने के योग भी फिर बनने लगते हैं। यहाँ पर सूर्य के ऊपर तिल होना या सूर्य के ऊपर मल्टीपल्स लाइन होने से क्यों जॉब के रिगार्डिंग इतना ट्रबल आता है, क्योंकि सूर्य हमारे सक्सेस को डिनोट करते हैं। इस कंडीशन में क्या होने लगता है कि आप बहुत ज़्यादा कोई काम डेडिकेटेड अथवा ऑनेस्टी के साथ भी करेंगे तो भी जो क्रेडिट है वो नहीं मिल पाता है और जो कलीग्स हैं उनसे भी थोड़ा वैचारिक अनबन मतभेद भी देखने को मिलता है। तो इस कंडीशन में थोड़ी भेदभाव के योग भी बनने लगते हैं अथवा रिजल्ट जो है मन चाह नहीं मिलता बहुत ज़्यादा एफर्ट्स के बावजूद भी, इसलिए जॉब में कहीं ना कहीं स्टेबिलिटी हो पाना मुश्किल देखने को मिलता है। अगर बात करें सेपरेटली बिजनेस के रिगार्डिंग तो आपके माइंड लाइन के ऊपर सबसे पहले देखेंगे कि बहुत प्योर एक पॉजिटिव चेंजेस यहाँ पर आपके माइंड लाइन में देखने को मिल रहा है थर्टी फाइव के एज में। तो थर्टी फाइव के एज में आपका माइंड लाइन पूरी की पूरी जो, जो है तरह यहाँ पर झुक रहा है मरकरी के तरफ। तो मरकरी यहाँ पर डिनोट करते हैं मोस्ट प्रोबेबली बिजनेस को, इसलिए हायर चांसेस हैं आपके बिजनेस में इंटर करने के और आपकी हथेली में मून luckline है तो इस कंडीशन में किसी भी प्रकार का बिजनेस भी आप कर सकते हैं, आपको कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं है, क्योंकि मून luckline आपके मन को डिनोट करता है और इस कंडीशन में अपने मन के मुताबिक ही अधिक काम करने के योग बनते हैं। क्योंकि आप जो भी आपका जिसमें अच्छा नॉलेज रहेगा, मन लगेगा, उसके द्वारा आप अत्यधिक काम लाइफ में कर पाएंगे और ये मून luckline लाइफ में सेटिस्फेक्शन और स्टेबिलिटी डेफिनेटली देता है। तो बिजनेस में जाने के चांसेस एक तो यहाँ से भी स्ट्रॉन्ग देखने को मिल रहे हैं और दूसरा एक मरकरी लाइन भी आपका क्रिएट हो रहा है जिसके सपोर्ट में हल्की हल्की सी और मरकरी लाइंस भी आ रही हैं। तो इस कंडीशन में बिजनेस लक ये इंक्रीज करने लगता है और यही रीज़न है कि आपकी हथेली में यहाँ पर प्योर Money triangle का फॉर्मेशन भी क्रिएट हो रहा है जो पैसा भी देता है और इस कंडीशन में ओवरऑल अर्निंग के बिहाफ पे, बिजनेस के बिहाफ पे बहुत ट्रिमेंडस ग्रोथ सक्सेस देखने को मिलता है। तो बिजनेस के चांसेस भी स्ट्रॉन्ग है, फॉरेन लैंड के चांसेस भी स्ट्रॉन्ग है, लेकिन फॉरेन लैंड के लिए और अपने सक्सेसफुल मैरिड लाइफ के लिए आपको यहाँ पर जुपिटर रेमेडी परफॉर्म करना होगा। डिवोर्स के से कोई प्रोमिनेंट चांसेस है नहीं, और जहाँ तक बात करें तो सेकंड चाइल्ड के होने के चांसेस पूरे हैं, क्योंकि लाइफ लाइन के पैरेलल जब ऐसी सपोर्टिव लाइन होती है तो इसे हम देवदूत रेखा कहते हैं। और इस कंडीशन के अंतर्गत जितने भी ड्रीम डिज़ायर्स या एम्बिशंस होते हैं वो सभी कंप्लीट होती है दूसरों के सपोर्ट के द्वारा। तो ऐसा है कि इस कंडीशन में और भी लोगों का भी आपके लाइफ में सपोर्ट जुड़ने वाला रहेगा थर्टी फाइव के बाद में, लेकिन इस प्रकार की जब रेखा होती है तो ये मैरिज को प्रोटेक्ट कर लेता है, बचा लेता है। और इस, इसमें सिंपल इज़ दैट आपका जो जुपिटर माउंट है वो थोड़ा सा दबता हुआ दिख रहा है। इसी कंडीशन में मैरिड लाइफ के रिगार्डिंग भी उदासीनता फिर देखने को मिलती है, क्योंकि अंडरस्टैंडिंग, बॉन्डिंग या अटैचमेंट में भी डिफिकल्टीज फिर आने लग जाता है। तो ये जो जुपिटर का आप रेमेडी करेंगे तो जुपिटर की ब्लेसिंग्स आएगी, जिससे जो आपका मैरिड लाइफ है वो हेल्दी रहेगा। इसके अलावा ये आपका कारक है ज्ञान का, तो ज्ञान का प्रॉपर यूटिलाइजेशन कर पाएंगे, तो इससे जो है फॉरेन से भी अपॉर्चुनिटी क्रिएट होगा और ओवरऑल ये लाइफ में प्रॉपर स्टेबिलिटी और सक्सेस भी आपको फिर देने वाला रहेगा। अभी यहाँ पर आते हैं आपके फिंगर के एनालिसिस के रिगार्डिंग। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि फिंगर के लेंथ आपके palm के कंपैरिजन में शॉर्ट है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को थोड़े जल्दबाजी और हड़बड़ी किस्म के नेचर को दर्शाता है। इस कंडीशन के अंतर्गत इंस्टेंट डिसीजन लेना, अपने थॉट्स के ऊपर बहुत जल्दी काम करने लगना, जिस बात से इंस्पायर्ड, मोटिवेटेड या इन्फ्लुएंस हुए हैं कुछ समय के अंतराल में वो काम करके दिखाना। पेशेंस थोड़ा सा कम होता है क्योंकि किसी भी चीज़ को पाने की चाहत ज़्यादा होती है और अपने थॉट्स को बहुत जल्दी एक्शन के रूप में कन्वर्ट करने वाले होते हैं। किसी के अंडर में ज़्यादा कंफर्टेबली वर्क नहीं करते हैं क्योंकि खुद के रूल्स, रेगुलेशन, एथिक्स या मन मुताबिक काम करना ज़्यादा पसंद करते हैं, इसलिए अपने अंडर में दूसरों को रख अच्छे से काम निकलवाने की सक्षमता आपके अंदर है। लिटिल फिंगर की लेंथ थोड़ी सी शॉर्ट है, तो इस कंडीशन में शर्मिलापन भी देखने को मिलता है बातचीत के दौरान अपोजिट जेंडर से या स्ट्रेंजर से, अथवा जो कम्युनिकेशन स्किल अथवा मार्केटिंग स्किल, वर्क मैनेजमेंट होता है थोड़ा सा वीक भी देखने को मिलता है, जिसके अंतर्गत बातें थोड़ी मन में दबाने के योग बनते हैं। और इस कंडीशन में अगर एक समय पर एक से ज़्यादा काम अपने हाथ में लिया तो आपकी पंक्चुअलिटी या मैनेजमेंट भी डिस्टर्ब होने लगेगा या काम में देरी आने लगेगा। इसलिए आप बिजनेस में आपके जाने के चांसेस तो हंड्रेड परसेंट है, तो इस कंडीशन में अपना मैनेजमेंट बहुत स्ट्रॉन्ग रखिएगा, एम्प्लॉयज़ बहुत डेडिकेटेड रखिएगा अपने अंदर में, ताकि मैनेजमेंट के रिगार्डिंग कोई डिफिकल्टीज ना आए। वहीं जो थर्ड फिंगर है उसकी लेंथ स्ट्रॉन्ग है, जिसके कारण ये रिस्क टेकर बनाता है। जीवन में कोई भी नया काम शुरू करने से पीछे नहीं हटते और इस कंडीशन में ये सेल्फ मेड पर्सनैलिटी बनाता है, यानी खुद के मेहनत, पराक्रम अथवा कोशिशों के बदौलत ही लाइफ में नेम, रिस्पेक्ट अथवा सक्सेस को हासिल कर पाने में सक्षम देखने को मिलते हैं। फिंगर के ऊपर आपके यहाँ पर सीधी खड़ी रेखा भी मौजूद है, जो फ्रेंडली नेचर को भी यहाँ रिप्रेजेंट करता है। इस कंडीशन में रिश्ते अधिकतर मामलों में निभा के चलते हल्की सी आड़ी रेखा थोड़ा रिश्तों में अनबन देती है, लेकिन अंततः आपके सारे रिलेशन फाइनली मेंटेन हो जाएंगे। फिंगर के जो नोट्स हैं वो यहाँ पर डेवलप ठीक है, जो एक स्पष्टवादी किस्म का नेचर देता है, जिसके कारण सीधे स्पष्ट रूप से बातचीत करना, सुनना, विचारना आपके बेसिक नेचर में देखने को मिलेगा। वहीं जो आपका फेलेंजस है वो यहाँ डेवलप ठीक है, इंटरनल मार्स की स्थिति स्ट्रांग है, तो इस कंडीशन में स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता भी ठीक देखने को मिलता है। वहीं जो थंब का साइज़ है वो यहाँ पर आपका बिल्कुल सशक्त और मजबूत है, जो कि ज़िद्दी स्वभाव को वह हठी किस्म के नेचर को दर्शाता है। इस कंडीशन में जो भी एक बार ठाना तो वो चीज़ करके ही दिखाना है। और यहाँ यव का चिन्ह है लेकिन ओपन है। लाइफ में पैसा बहुत आएगा लेकिन रुकने नहीं वाला है। लेकिन ऐसा है कि आपके हथेली में भी बहुत पॉजिटिव साइन क्रिएट हुआ है, Money triangle, तो ये बिजनेस के माध्यम से आपको पैसा भी अच्छा देगा, जिसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन भी फिर आप कर पाएंगे। इस कंडीशन में कोई भी काम कंटिन्यू नहीं हो पाता फिर, इसीलिए मेडिटेशन का यहाँ पर सबसे पहले सजेशन दिया जाता है, जिससे पीसफुलनेस और हैप्पीनेस भी लाइफ में बढ़ती है। और इस कंडीशन में इंट्यूशंस भी आते हैं, पूर्वानुमान, आभास अथवा सपनों के माध्यम से भविष्य देखने जैसे दृश्य भी उत्पन्न होते हैं। इसके अलावा यहाँ पर देखिए आपके palm के साइज़ के विषय में, तो palm का आपका जो साइज़ है वो लंबाई में अच्छा रिएक्ट कर रहा है, जिसके कारण यह lots of dream, desire, ambitions को रिप्रेजेंट करता है। इस कंडीशन में बड़ी सोच, अप्रोच लाइफ के प्रति देखने को मिलती है। और आपका नीचे का एरिया ज़्यादा डेवलप्ड है तो आप सुन सबके लेते हैं, लेकिन अंततः करते अपने मन की हैं। शुक्र आपका डिज़ायर है और चंद्र आपका मन है, इसलिए अपने सपनों के ऊपर काम करने की चेष्टा आप जैसे जातकों में ज़्यादा होती है। इसीलिए यह इंस्पायर्ड और मोटिवेटेड टाइप ऑफ पर्सनैलिटी को भी यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है। वही यहाँ पर देखें आपके जो है जुपिटर के बारे में, तो जुपिटर पे जब आड़ी रेखा होती है तो ये धार्मिक बनाती है। तो इस कंडीशन में तमाम तरह के धर्म ग्रंथ, विद्या, रहस्यमय विद्याओं के प्रति रुचि बढ़ता है। दयालु किस्म का नेचर भी होता है, जिसके कारण दूसरों का दुख दर्द समझना और खुद से जितना हो सकता है दूसरों को सहयोग प्रदान करना, ये भी आपके बेसिक नेचर में देखने को मिलेगा। एनिमल लवर, पेट लवर और सोशल वर्कर भी देखने को मिलेंगे। एक से ज़्यादा माध्यमों से अर्निंग भी देता है और बच्चों से लाभ भी इस प्रकार की रेखा दिलवाती है। वहीं आपके माइंड लाइन से बहुत स्ट्रॉन्ग एक लाइन जुपिटर पे पहुंची है, जिसे प्रोग्रेस लाइन कहते हैं। और इस कंडीशन में क्या होता है कि बहुत ज़्यादा एम्बिशियस नेचर के तो होते हैं, लेकिन लर्निंग हैबिट बहुत स्ट्रॉन्ग होती है। कुछ ना कुछ सीखते रहना, अपने ज्ञान को बढ़ाते रहना। कभी भी आप अपने मेंटेलिटी से, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग से, रॉयल्टी जैसी चीज़ों से कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। ये आपके माइंड लाइन से निकलने वाली ये रेखा इस, इस बात को यहाँ पर दर्शा रही है। और यही रीज़न है कि खुद के द्वारा जितना इनिशिएटिव लेंगे, इट मीन्स रिस्क लेंगे, डिसीजंस लेंगे, प्लानिंग करेंगे, उस सब में आपको लाभ हंड्रेड एंड वन परसेंट मिलने वाला रहेगा। और यहाँ पर ये रेखा कब से निकल रही है? करेक्ट ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू के एज से। तो इसी एज से जो है ग्रोथ अपने खुद के द्वारा किए गए प्लानिंग के द्वारा आपको मिलना शुरू हुआ। शनि की स्थिति में एक दिक्कत यह आ गई कि यहाँ पर भाग्य रेखा डायरेक्टली पहुँच नहीं पा रहा है, तो इस कंडीशन में आपका काम तो तकरीबन लाइफ में सब हो जाएगा, लेकिन सेटिस्फेक्शन थोड़ा देरी से आपको मिलने वाला रहेगा। और क्या है कि अभी लक आपका बहुत स्ट्रांगली रिएक्ट भी करेगा, क्योंकि यहाँ पर आप, आपका जो है मरकरी लाइन जो काट के गया है फेट लक लाइन को, जिससे वी सिंबल बना हुआ है, तो ये उम्र करेक्ट आपका थर्टी फाइव है। और इसके बाद क्या है कि आपकी एक तो अर्निंग कैपेसिटी यहाँ पर बढ़ेगी, वर्कलोड आपकी लाइफ में बढ़ेगा और ये जो फेट लक लाइन है ये माइंड लाइन पे रुक रहा है, तो इस कंडीशन में क्या होता है कि जब मन करता है तो काम को रोक भी देते हैं। तो आपका ऐसा जो मेंटेलिटी है वो उसमें थोड़ा बहुत चेंजेस आने के चांसेस भी रहेंगे उम्र तकरीबन 42 से 44 के मिड में भी। तो उसमें कहीं ना कहीं और ज़्यादा आप अपने काम में जो है चेंजेस अडॉप्ट करेंगे। हालांकि आपकी हथेली में भाग्य रेखा रुकी ज़रूर है लेकिन साथ छोड़ी नहीं है, अलग अलग माध्यमों से भाग्य रेखा रन कर रही है। इट मीन्स अपॉर्चुनिटी हमेशा लाइफ में आपके बने रहेगा। शनि के ऊपर जब एक से अधिक रेखा होती है तो ये मल्टीटास्किंग नेचर देता है। इस कंडीशन में एक समय पर एक से ज़्यादा काम करना, अपने आप को कई सारे कार्यों में लिप्त रखना, ये बेसिक नेचर में रहता है। और सूर्य के ऊपर जब मल्टीपल्स लाइन होती है तो आप जैसे जातक हर क्षेत्र में अपना हाथ आजमाते हैं। और क्रॉस का साइन डिफेम दिलाता है, अपने ही लोगों से धोखा मिलना, मिसगाइड या मिसयूज होना या बेबुनियाद इल्ज़ाम लगना, पिता से वैचारिक अनबन मतभेद देखने को मिलना। तो ये सारी चीज़ें ऐसी होती है जिसमें एक प्रकार से खुद के द्वारा कोई गलती की नहीं होती लेकिन वो गलतियाँ एक प्रकार से सर के ऊपर डाल दी जाती है। तो सूर्य आपके थोड़े नेगेटिव रिस्पॉन्स करें, इसलिए जॉब को क्विट करना आपके लिए यहाँ पर ठीक रहेगा। फॉरेन लैंड में आपका क्यों ग्रोथ देगा ये क्रॉस के बावजूद भी, क्योंकि ये जो सूर्य है ये नेम रिस्पेक्ट का कारक है। जब जन्म स्थान से दूर जाते हैं तो ये इन सारी चीज़ों से बहुत ज़्यादा ऊपर उठ जाते हैं कि नेम रिस्पेक्ट मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो इसलिए फॉरेन लैंड में ये जो सूर्य का नेगेटिव असर है वो थोड़ा सा कम फिर देखने को मिलता है। यहाँ पर चाहे तो आप सन का भी रेमेडी प्रेफर कर सकते हैं जिससे आपका ये जो ट्रबल है ये कम हो, क्योंकि इस इस कंडीशन में क्रेडिट नहीं मिल पाता, चाहे किसी के लिए कितना ही डेडिकेटेड क्यों ना रहे, सामने वाला एक प्रतिशत वैल्यू भी नहीं दे पाता। और आपसे जो कम मेहनत करते हैं, थोड़ा कम यहाँ पर प्रयत्नशील होते हैं या कम जो किसी भी रिश्ते में अपने योगदान देते हैं, उनकी पूछ परख ज़्यादा होती है। ये भी आपको बहुत देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहाँ पर देखें मरकरी माउंट पे, तो मरकरी माउंट पे भी जब एक से अत्यधिक रेखा उत्पन्न होने लगती है तो ये मीठी बोली आकर्षित व्यक्तित्व को दर्शाता है। इस कंडीशन में फिर मल्टीपल लैंग्वेजेस का नॉलेज क्रिएट होता है, किस व्यक्ति से कैसे बात करना है, कैसे किसी व्यक्ति को कन्विंस करना है, इसकी सारी कैपेबिलिटीज़ या नॉलेज जो है वो बढ़ने लगता है। तो ये बिजनेस सेंस के लिए तो बहुत अच्छा यहाँ पर या जो है माना जाता है। और यहाँ आपकी जो हार्ट लाइन है वो बाइफोर के फॉर्मेशन के साथ है, तो ये गुड सेंस ऑफ ह्यूमर अथवा फ्लर्टी रोमांटिक नेचर देता है। इस कंडीशन में ज़्यादा समय तक दुखी नहीं रहते हैं, कहीं ना कहीं अपने खुशी ढूंढना, दूसरों के खुशी में शामिल होने जैसे योगों को यहाँ पर यह दर्शाता है। और यहाँ पर हार्ट लाइन डबल लाइन के साथ है, देन आफ्टर ये सिंगल लाइन होकर के आपका सीधे जुपिटर तक जा रहा है। Double line means health regarding trouble in later age, तो इसीलिए अपने फिजिकल फिटनेस पे तो ध्यान आपको देना ही है, जैसे एक्सरसाइज, योगा, प्राणायाम जैसी चीज़ें करते रहिएगा।
ताकि ये जो उम्र यहाँ पर आता है ये 54 का एज आता है, 54 और 56, उसके बाद में ये दिक्कत दिख रहा है। लेकिन अगर उसके पहले तक की बात करें तो हेल्थ के रिगार्डिंग तो इतना कोई नेगेटिव आपकी इंडिकेशंस नहीं है। यहाँ पर ये तिल है तो इस कंडीशन में नेत्र संबंधी थोड़ा तकलीफ आने के चांसेस हो जाते हैं, अगर तिल या मस्सा कुछ भी है ये। और दूसरी बात करें यहाँ पर आपके इमोशंस की, तो आप इमोशनल नेचर के हैं, तो इस कंडीशन में दिल से ज़्यादा सोचना, दिल के द्वारा अत्यधिक निर्णय लेना, इमोशन सेंटिमेंट्स की वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है और दिल के बहुत साफ होते हैं, कभी किसी को चाह करके भी धोखा नहीं दे पाते हैं। ऑनेस्ट लॉयल्टी बहुत होता है और अपने तरफ से पूरा डेडिकेशन दिखाते हैं अपने हर एक रिश्ते में, जितना हो सक रहा है सब दे देंगे आप, आगे से जितना हो सक रहा है पूरी मदद कर देंगे आप। लेकिन क्या होता है कि इसमें जब इतना करते हैं तो एक्सपेक्टेशंस भी राइज होते हैं, तो वो जब एक्सपेक्टेशन फुलफिल नहीं होते तो इमोशनल हर्ट होते हैं, और जब वो इमोशनल हर्ट होते हैं तो हल्का हल्का सा बीच बीच में हार्ट लाइन हुआ या माइंड लाइन ऐसे फेल करके चलता है, जो यहाँ दिख रहा है। अब जैसे माइंड लाइन यहाँ फेल करके कब से चलना स्टार्ट हुआ, 22 से लेकर के आपका तकरीबन 26 में, मतलब इस पीरियड में भी बहुत ज़्यादा जीवन में भागा दौड़ी, मल्टीपल स्ट्रेसेस वरीज रहा। फिर थोड़ा ये स्टेबिलिटी आई, फिर राहु की रेखा ने आकर के जो है यहाँ पर अभी ट्रबल देना शुरू किया तकरीबन 32 और 33 के एज से, जिसके कारण मल्टीपल थॉट्स जो है आने लग गए अलगाव होने के। राहु का काम ही यही है, इल्यूजन देना, जो चीज़ पॉसिबल मोस्ट प्रोबेबली नहीं है वैसे थॉट्स देना या नेगेटिव थॉट्स देना, मन भटकाना। तो इस कंडीशन में थोड़ा सा आप अपने अंदर पेशेंस लाइए, सारी सिचुएशन बड़ी ईजिली हैंडल हो जाएगी, घर परिवार भी बहुत अच्छा आपका चलेगा, सब सेटिस्फेक्शन सब स्टेबिलिटी रहेगी। थोड़ा बस आपको जुपिटर पर काम करना है अपने। और अभी तो बहुत अच्छा ग्रोथ भी यहाँ पर दिख रहा है, क्योंकि 35 में प्रोग्रेस लाइन भी है, तो माइंड लाइन में भी चेंजेस आ रहा है। माइंड लाइन में चेंजेस आना बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि इसमें डायरेक्ट मेंटेलिटी में, अर्निंग में और एक प्रकार से डिसीजन लेने जैसी स्किल्स में डायरेक्ट चेंजेस आता है। अब आप अपने लाइफ में अब और ज़्यादा फोकस्ड हो जाएंगे और ज़्यादा एक प्रकार से क्लेवर एटीट्यूड मेंटेलिटी के हो जाएंगे, जिसको चतुर चालाकीपन भी कहते हैं। और इस इस प्रकार का जब बायफोर रहता है तो स्ट्रेट फॉरवर्ड नेचर होता है, मेमोरी शार्प रहती है, टू द पॉइंट बात करते हैं, सिचुएशन हैंडलिंग कैपेसिटी स्ट्रांग होता है और ओवरऑल देखा जाए तो अर्निंग कैपेसिटी सबसे मेन यहाँ पर बढ़ता है। आप जैसे ज़्यादा कभी भी हिम्मत नहीं हारते, क्योंकि स्ट्रेट माइंड लाइन है तो किसी के सामने झुकने जैसी आदत होती नहीं है, हर मुसीबत परेशानी का सामना डट करके करते, इसलिए सिचुएशन हैंडलिंग कैपेसिटी स्ट्रांग होता है। और यहाँ से भी एक शाखा मरकरी पे जा रही है, तो ये भी आपको प्योर बिजनेस लक यहाँ पर क्रिएट करके देगा। बहुत अच्छा प्लानिंग करेंगे और इस कंडीशन में कंपटीशन को बहुत ज़्यादा मात दे देते हैं। तो ये कब पीरियड बनेगा, 37 और 38 का ये समय रहेगा। तो माइंड लाइन वैसे भी अच्छा है ही। इसके ऊपर देखा जाए तो पहले क्या था, यानी 21 के पहले आप डबल मेंटेलिटी के थे, मतलब बार बार अपने डिसीजन से आप प्लानिंग में चेंजेस भी किया करते थे और आपको बचपन हेल्थ के रिगार्डिंग बिल्कुल सही नहीं था। फिर उसके बाद लाइफ लाइन में भी जो है पॉजिटिव चेंजेस आए और ये शाखा सीधे अब मिडल ऑफ the palm आई, जो करियर ओरिएंटेड बनाता है, जिसके कारण करियर को ज़्यादा तवज्जो दे करके चलने वाले होते हैं। और आपके ऊपर स्ट्रेसेस भी बहुत आए क्योंकि मंगल की इन रेखा का काम है हेल्थ रिगार्डिंग दिक्कत देना और लाइफ में ब्रेक्स देना, यानी प्रॉब्लम देना ज़्यादा। तो 27 में भी और 29 में भी हेल्थ रिगार्डिंग दिक्कतों का सामना या डबल प्रेशराइज पीरियड वो, वो आपका रहा है। फिर यहाँ पर प्रोग्रेस लाइन थर्टी के बाद में ही निकली है। और जब ऐसी सेल्फ मेड लक लाइन्स निकलती है तो खुद के एफर्ट मेहनत से कंटिन्यू ग्रोथ अपने लाइफ में हासिल कर पाते हैं। इसलिए खुद के द्वारा किया गया मेहनत इस कंडीशन में बेकार नहीं जाता। इसलिए आपका थर्ड फिंगर भी स्ट्रॉन्ग है जो सेल्फ मेड पर्सनैलिटी को दर्शाता है। अभी क्या है कि सपोर्टिव लाइन भी आ रही है जिस जि, जिसे अदृश्य शक्ति कहते हैं तो ये बहुत ओवरकम करेगा आपकी स्ट्रेसेस को और बहुत ग्रेट सक्सेस अभी करंट अभी आपको थर्टी फाइव और थर्टी सिक्स के एज में मिलने वाला है। तो बस थोड़ा सा पेशेंस रखना और उसके बाद फिर कोई भी ऐसा देखिए ऑब्स्टिकल्स है ही नहीं, पूरा लाइफ लाइन एकदम स्टेबल चल रहा है, माइंड लाइन स्टेबल चल रहा है, तो बहुत अच्छा पीसफुलनेस और हैप्पीनेस लाइफ में आपको गेन होने वाला रहेगा। यहाँ देखेंगे तो आपका इंटरनल मार्स अथवा आउटर मार्स दोनों डेवलप ठीक है, तो शारीरिक गठन, बल ऊर्जा, मानसिक बल दोनों ठीक है, फिजिकली फिट मेंटली अलर्ट दोनों देखने को मिलते हैं। आउटर मार्स से जब माइंड लाइन प्योर कनेक्टेड होता है या और भी शाखाएं आती हैं तो ये हिम्मत नहीं हारने देता है, हौसला, जुनून, पराक्रम, सहनशीलता जैसी चीज़ें अच्छी देखने को मिलती है। और ऐसा शुक्र बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड और एक प्रकार से बहुत ज़्यादा ही रॉयलिस्टिक टाइप ऑफ पर्सनैलिटी देता है। इस कंडीशन में जो सेक्रीफाइसेस है लग्जरीज, रॉयल्टी और स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग के रिगार्डिंग नहीं करते हैं। अच्छा रहन सहन, खान पान, अच्छी दिनचर्या, ऐशो भरी ज़िंदगी का आनंद उठाने वाले होते हैं। फैशन, ब्यूटी, डिज़ाइनिंग, इन सारी चीज़ों का नॉलेज भी अच्छा देखने को मिलता है, तो अगर चाहें तो इसके रिगार्डिंग भी वर्क कर सकते हैं। और चंद्र जो है वो भी आपका अच्छा डेवलप्ड है, तो चंद्र हो गया आपका क्रिएटिविटी, तो आपके अंदर क्रिएटिविटी अथवा आर्टिस्टिक क्वालिटी भी बहुत अच्छा है, तो इसके रिगार्डिंग भी वर्क करना फ्रूटफुल रहेगा। फॉरेन लैंड के रिगार्डिंग इंपोर्ट एक्सपोर्ट, ट्रैवलिंग, खान पान, इन सारी चीज़ों के रिगार्डिंग भी काम करना आपके लिए अच्छा रहेगा। तो ये शुक्र आपको जीवन में समृद्धि प्रसिद्धि देगा, चंद्र आपको थोड़ी काल्पनिकता ज़्यादा देगा, यानी थोड़ा डे ड्रीमर ज़्यादा बनाएगा। जब डबल मरकरी लाइन रन करने लगती है तो इस कंडीशन में जो बिजनेस लक या सेंस है वो तो बढ़ता ही है, लेकिन जो इंटेलिजेंसी है वो बहुत अच्छी स्ट्रॉन्ग होने लगती है और जो दिनचर्या है वो बहुत सिस्टमेटिक वे से फिर रन करने लगता है, जिसके अंदर पंचुअलिटी और मैनेजमेंट भी स्ट्रॉन्ग होता है। तो ये फॉर्मेशन बहुत अच्छा है। तो यहाँ पर थोड़ा सन डिस्टर्ब है, तो मान सम्मान प्रतिष्ठा के लिए सन का रेमेडी करना होगा, मैरिड लाइफ के लिए, फॉरेन लैंड के लिए और ओवरऑल लाइफ में स्टेबिलिटी के लिए भी आपको जुपिटर रेमेडी करने की यहाँ पर सख्त आवश्यकता है। और वहीं बात करें आपके लेफ्ट हैंड में, तो यहाँ पर भी जो है लाइफ लाइन से ही फेट लक लाइन निकली है, जो सेल्फ मेड लक को यहाँ पर दर्शाती है। और इसमें भी जो है रेखा रुक रुक करके चल रही है। रेखा रुक रुक करके चलना का मतलब ये रहता है कि कोई भी काम फ्लुएंट वे में नहीं होगा, हर काम रुक रुक करके या अधिकतर काम रुक रुक करके देरी अड़चन बाधा के साथ देखने को मिलता है। तो इसीलिए जो है यहाँ पर जो ग्रह वीक होते हैं उनका रेमेडी करना चाहिए, ताकि जो लक है वो इन्हेंस हो। तो आपको जुपिटर की रेमेडी करने की आवश्यकता है। और सूर्य के ऊपर जब ऐसा वी सिंबल का साइन होता है तो अर्निंग इतनी अच्छी होती है लाइफ में कि पैसा दे करके अत्यधिक काम कराने की फिर आदत होती है। तो वेल्दी तो यहाँ पर आपकी पर्सनैलिटी देखने को मिल रही है। तो यह थी सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग। आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।